कितने सालों से यह इस्ठिती है आपकी तीन साल से हमको सबसे जब्ध की लचारी है पैसे के अभी पूरा जीवन एक बैड़ पर बीध रहा का या क्वा लूब है न चल सकते हैं न ऊठ सकते हैं न बैड सकते यह नशीब का बात है बाबूिघ को फार हुए पएर में जो है वह सूजन आ गई है गोपाल राय जी का यह पैर है और पूरे पैर में जो है दाइना पैर वो काम नहीं कर रहा है करेक्टर को कितना मिलता है एक ही हिरो है जिसका नाम है बोजपूरी की धरोहर कहे जाने वाले लगभग 2500 फिल्मों में काम करने वाले गोपाल राय जी इस वक्त हमारे साथ है 40 साल तक अपने जवानी के दिनों में बोजपूरी में अनेक अनेक किर्दार निभाया और आज ये बेट पर हैं बिस्तर पर हैं पवान, खेसारी, इसके बाद रवी किसन, मनोट टाइगर, मनोट सिंग, मनोट तिवारी तमाम लोगों के साथ जो है इनोंने विभिन फिल्मों में विभिन किर्दार को दिखाया और विभिन किर्दार के माध्यम से भोजपूरी को जागरित किया लेकिन आज कुछ इनके ऐसे दिन आ गए हैं कि ये बेट पर पड़े हैं लेकिन कोई भी बड़ा कलाकार इनको देखने वाला नहीं है इनका दाहिना पायर जो है वो पूरी तरीके से काम नहीं करता है ये चल नहीं सकते हैं उठ नहीं सकते हैं बैट नहीं सकते हैं ये स्वेच्छा से जो है मलमूत्र का त्याग नहीं कर सकते हैं और इनको समस्या है लेकिन जब ये किसी बड़े कलाकार को किसी बड़े प्रेडि अपना सर्वोच योगद्वान देने वाले गोपाल राय जी सबसे पहले प्रणाम आपको और नमस्कार कैसे हैं आप बस दिखी रहे हैं क्या हो गया चाचा आपको पता रहे हैं क्या हुआ लोगडाउन में आए अब लोगडाउन लगए रगया मेरे उपर तो विवार होगे कितने सालों से यह इस्थिती है आपकी इन साल से दोफित्विन नहीं आए जिन के फिल्मों में आपने बाप का रोलादा किया वह बेटे भी नहीं आए दिरेस्ची आजी रहू हुआ चूआ सभ़ाद है जब बंबे में अपरेसर वहा ताब पेढ़का ना तबकर भी रात दिनेश लाल यादो निरहुआ जी मुंबई में जब आपरेशन हुआ तो बैठे रहे जब तक हुस नहीं आए विचरा घर नहीं गया और मालिक को दौा से यहां भी आके गए तो जब से यहां भी आये थे पावन सिंग खेसारी लाल यादो यह लोग नहीं आए हो सकता है लो इतना बिजी हो गए कि आपको देखने का समय नहीं है उनके पास कोई बात नहीं है आपने फोन के माध्यम से जानकारी तो दिया होगा जैसे भी खुसर है तो फोली जब रहे उटा है आपको भोजपूरी का जनक भिस्म पितापमा धरोहर कहा जाता है आपको क्योंकि आपन कुलाल सिंग को बुली है उनके साथ मैंने बहुत काम किया उनके साथ केरियर के सुर्वात भी किया और उनने जो मालूम हुआ तुरत 20,000 रुपे बेद दिये नशीब का भाद है तक्विर का बाद है जो लिखा भोग रहा हुग दुख नहीं होता है कि आप बड़े बड़े कला कारों के साथ आज जो भोजपूरी इंड़स्टि के पावर स्टार ट्रेंडिंग पने हुए हैं वो लोग आपका जो है मदद करने के लिए नहीं आए दुआ करें वो भी खुश रहें मेरे लिए भी दुआ करें भगवान से हम आज अच्छे हो जाएं तो कल से सुटिक चालो करना सुरू कर दें सब लोग तो मुझा मैं बैठे हैं पूरूसर लोग नेके एक बात में बुर सुरू कर दिये करेक्टर को कितना मिलता है हम लड़ जगर के पहर का प्रब्लम छरी पगर के करते थे हम नहीं जाते थे चाह लेके पी सकते हैं त्या कुछ अज दौवा खाते थे तिन टाइम आहरविदिक चलता था दर्द के ताइम में तो बवाय रखना सुरू की है पैर देखिए आप मित्रों पूरे पैर में जो है वह सूजान आगई है अड़को पी ँपाल्रायी सबाट जो है जो हमें खुले हुए हैं अपना पैसा एक अठा करते हैं जिसको भी तकलीब होता है उतको दिखते हैं तो या हमारे देव पार्डे जी देव सिंग को पता चला अगरे सार की बात है यह इसी बात हो गई तुरह सार से जड़ा बेचा उन लोगों ने बनलब जिल लोगों के अंदर दया नाम की चीज थी उन्होंने आपकी परिस्थिती को जान कर जो है वह आपको मदद किये लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको आपने फ्वान किया कोई भी फ्वान उनका जो है उनका पीए उठा रहा है सेकरेट्री उठा रहा है तो कोई यह एक कामरा मैं कभी उठा रहा है कभी मेक अपन सच है अधा एक ही कर सकते हैं और सब खुछ रहे हैं कर सम्भष्ट रहे हैं तो अब क्या कह सकते रही है उन लोगों के सुटे के रहे में प्यार मिला जा रोल मिलता था प्षा करते थे एक हेरो है जिसका नाम है दिलेश वो आके भी गए मिरे विहारी जी भी आके गए वो रियल के भी हेरो हैं और रियल के भी हेरो हैं उन्होंने मदद किया आपकी अभी तक करता है रवी किसन मनोत तिवारी ये लोग सांसद हैं लोग चाहें तो आपका एक बहतर अस्पताल में इलाज करवा सकते हैं दोबरा प्रिशन हो नहीं सकता मेरा बेटा है ना जिनका नाम है पपू लोग गाउं में कहता है लेकिन ऑफिशियल नाम उनका जो बच्पन से धर्मनाज रहे नाम है वही बेटा हमणा सब कुछ कराता ह आपे लोगों को अपने ही कौम के लोगों को देखने का मौका नहीं है के पाद आहाँ कादल हीका शॉटКो कुछ होता है तो पूरी डॉक्तर कौम एस चाहती है एक वकील को होता है तो पूरी वक्याग की जो कौम है वह साथ में खड़ी हो जाती है लेकिन बोजपुरी के धरोगार कहे कहे जाने वाले गोपाल राय जी कोई जब तबीयत खराब हुई इनको कुछ हुआ तो इन्हीं के कौम के लोग जो है इन्हीं के इंडेस्टी के लोग इनके साथ नहीं खड़े हो पा रहे हैं और दुर्भाग एका बात कुछ लोग जो है वीडियो देखे प्रिंस्पल आप जी तेश कुमार जी ने वीडियो बनाया कुछ लोग बीडियो देखे मनो सिंग टाइगर जी इसके बाद जो है वी आई बी विजंदर जी इसके बाद और एक अदाक का रहा है सीमा सींग जी यह लोग इनके घर पर आये और इनकी स्थिती पर इस्थिती को जानने का प्रय बनला के सोगो साथ भिढला के के हुना के हुना ती इसे आज थक हम को भजफुरी का एक ही कहना याद है कहें कित तो सब कहावे वाला की हूँ न लेकिन आपन कहावे वाला के वना । कि अर्म दभाराइसों सव्य जादा हूं भगे। जितेंने भी अए व अम तुनाल जी के साथ यह काम स्थाच किया था हमारे अ कुछे दर्जाणी कैसे you पहला काम दिया था उनों ने अब लगता है कि जो है आपकी कोई मदद के लिए यहां पर आएगा इलेक्शन से फिरियों के लिए सबाएंगे ना पावन जी ने ख़बर विजवाया कि कहा अच्छता से इतनी एलेक्शन के सबाएबा हम भी जीवानी जैसे ही टाइम मिले हम ज टाइय का मालम नहीं था उसको मालम होता तो देखने के लिए क्या कोई संसंस्त मंतरी बिदाय कोई नहीं नहीं आया कि ऑ आज इनको चिंता है भोजपूरी इंडेस्टी के विकास और विस्तार की कहते हैं कि हम मुंबई या दिली या यूपी में जाते तो सबसीड़ी मिलते लेकिन बिहार सरकार जो सबसीड़ी भोजपूरी फिल्मों पर नहीं देती और अगर देने लग जाए तो बहुत सारे कला जारी परिसे की नहीं है मरें बेटा भी बेट गिया आप्टा का जॉढ बिचूड गया और आपके देखरें करजा हो गया दुनिया भर का करजा भी हो गया कर जाबेन तो क्या करें साथ ऐख रुपिया दर शरीर में घुच गया साथ आठ रराक पीच में हवा भी लग गय पैसे के अभाव के कारण हो में पैथिक का इलाज करने लगे चलिए मित्रों हमारे साथ जो है भोजपूरी की धरोहर गोपाल राई जी हैं इनकी इस्थिति आप देखकर यह अनमाल लगा सकते हैं कि यह किस दुख और तकलीफ से इस वक्त गुजर रहे हैं सबके सामने हाथ जोडने पर इसलिए बेबस हैं क्योंकि एक समय में बड़ी बड़ी सुपर हिट फिल्मों में अपनी काबलियत के अदम से अपना लोहा मनवाने वाले गोपाल राई जी आज एक छोटे से कमरे में दिन भर बेड और वि जी की मदद के लिए जो है बहुत सारे लोग आए मदद के लिए लेकिन दुख इस बात का है कि जो संसद में बैटरे सांसद लोग हैं चाहे वो रभी किसन हो या फिर मनोत तिवारी हो या फिर मैं बात करूँ एक्टर खेसारी लाल यादो की पवन सिंकी इन लोगों की जरूर खड़े होते अपने पिता समान कलाकार के लिए जरूर खड़े होते लेकिन दुरभाग्य का बात यह है कि आप अपने पिता समान एक कलाकार के लिए नहीं खड़े हो पा रहे हैं तो मैं आपको हीरो नहीं मानता हूं मैं आपको एल्बम का एको छोटा सा रील स्टा बाकि दुख है हम्मे लोगों को कि बोजपूरी की आनमान बान सान कहे जाने वाले गोपाल राईजी इस वक्त जो है वो दुखी है उनको मदद किया हुसकता है उनके पैर में तकलीफ है उनको पत्की जरूरत है लेकिन बहुत सारे लोग से सफ़ेतों म Sorry प्वजूद भी इनको help नहीं मिली क्यों क्योंकि इनकी कोई सुनता ही नहीं है उनको लगता है कि काम कराया और इसके बाद जो है यह खतम एक कौम होना चाहिए और उस कौमियत में सब को जो है अंतिम सांस तक लोगों का साथ देना चाहिए अगर यह बिमार है तो और साथी क मन्नी भी किसी गड़ीब आसाहय को दान नहीं देते हैं जो है हमारे साथ गोपाल राइजी थे इनके इस्थिती पर इस्थिती को दिखाने का प्रयास कर रहे थे दाहिना पर बिलकुल नहीं काम कर रहा है बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाचा चाहिए